तो सबसे पहले Eclipse डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड कैसे होगा? तो सबसे पहले आपने लिखना है Eclipse डाउनलोड, यहाँ पे ये लिंक आएगा, फिर यहाँ पे डाउनलोड का एक बटन होगा, इस पर क्लिक करेंगे, फिर ये एक और डाउनलोड बटन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे, डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद Eclipse को आप इंस्टॉल करेंगे। जब आप Eclipse इंस्टॉल करेंगे तो इस तरीके से सेटअप हुआ हमारा, मानो ये जो डाउनलोड होने के बाद फाइल आएगी वो ऐसी आएगी। इसे इंस्टॉल जब करेंगे तो आपने एडवांस java वाला इंस्टॉल करना है, एंटरप्राइज java बोलेंगे इसको। तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, उसमें सेकंड ऑप्शन चूज करना है, this one Eclipse for enterprise, इसको सेलेक्ट करके इंस्टॉल कर लो। यहाँ पर इसको जब सेलेक्ट करोगे तो उसके बाद एक इंस्टॉल का बटन आएगा, अपने आप आपके सिस्टम का जेडीके ले लेगा वो, जो भी आपका इंस्टॉल्ड है, don't worry, और इंस्टॉल करना है। ओके।